हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे साइंस से रिलेटेड टॉपिक Bacterial Diseases, जिसे हम हिंदी में कहते हैं जीवाणु जनित रोग, यानी कि जीवाणुओं के कारण जो हम लोगों को रोग हो जाते हैं उनको यहाँ पर हम पढ़ेंगे। और पढ़ेंगे हम एमसीक्यू के फॉर्म में, लेकिन हर क्वेश्चन का यहाँ पर आपको डिटेल मिलने वाला है। एक एक क्वेश्चन का अच्छे से हम डिटेलिंग करेंगे। और ये जो क्वेश्चन है वो साइंस से रिलेटेड जिस भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं उसमें ये क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, जीवाणु विषाणु कवक से होने वाले रोग। तो आज हम जीवाणु जनित रोग पढ़ेंगे। इसके साथ साथ यूपीपीएससी में जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी निकली है उसमें भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप देखिएगा जाके। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर एमसीक्यू की फॉर्म में क्या है वो देखते हैं। कौन सा रोगजनक, यानी कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं bacteria की, याद रखिएगा, इसको दिमाग में रखिएगा, ठीक है। ये bacteria प्लूरल है, लेकिन जब सिंगुलर हम लिखेंगे तो ये बैक्टीरियम आपको जग, बहुत सारी जगह लिखा हुआ मिलेगा। तो बैक्टीरियम माने होता है केवल एक, एक बात, एक की बात कर रहे हैं यहाँ पर, और जब bacteria है तो हम बहुत सारे bacteria की बात कर रहे हैं। ये मैंने यहाँ पर एक अलग से आपको बता दिया। तो कौन सा रोगजनक निमोनिया रोग का कारण है? तो इसका उत्तर है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। इससे निमोनिया होता है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा से। इसका देखिए पूरा डिटेल दिया है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा से निमोनिया होता है। इसके साथ साथ ऊपर जो दे रखे हैं ये पूरे, इनका पूरा यहाँ पर डिटेलिंग दी है कि साल्मोनेला टाइफी किस वजह से है, मैक्सोवायरस इन्फ्लुएंजा से क्या होता है, और बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस से क्या होता है। तो यहाँ पर पूरा ये डिटेल में दे रखा है कि साल्मोनेला टाइफी से, टाइफी से समझ जाइए टाइफाइड होता है, और मैक्सोवायरस इन्फ्लुएंजा से जो है इन्फ्लुएंजा होता है, ये लिखा होता है इनका यहाँ पर इसके बारे में। इसके साथ साथ बोर्डेटेला पर्टुसिस से जो है वो काली खांसी होती है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, निमोनिया जो है वो जो है यहाँ पर बैक्टीरियल डिजीज़ है। अगला क्वेश्चन है निमोनिया के बचाव, निमोनिया से बचाव के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? तो ये जो है न्यूमोकोल यहाँ पर लगाया जाता है न्यूमोकोकल वैक्सीन। कौन सी? न्यूमोकोकल वैक्सीन। अब यहाँ पर ये देखिए पूरा लिखा है, न्यूमोकोकल वैक्सीन एक संयुग्मित यानी कि ग्रुप्ड जो है वो टीका होता है जिसका उपयोग निमोनिया की रोकथाम के लिए किया जाता है। साल्क वैक्सीन, बीसीजी वैक्सीन और टीएबी वैक्सीन का उपयोग जो है क्रमशः लिखा है। साल्क का यूज़ जो होता है वो पोलियो में होता है, बीसीजी का जो होता है वो तपेदिक यानी कि टीबी जो होता है, टीबी की जो बीमारी होती है ट्यूबरकुलोसिस, उसके लिए, और जो टीएबी वैक्सीन है ये जो होता है वो टाइफाइड के रोकथाम के लिए होता है। अब इसके साथ अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निमोनिया के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर गलत है? तो एल्वियोलाई में द्रव का संचलन, लिक्विड इकट्ठा हो जाता है। एल्वियोलाई का मतलब यहाँ पर हम लंग्स की बात कर रहे हैं, फेफड़ों में जो एल्वियोलाई होते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, याद रखिएगा। तो उनमें जो है ब्लड हो जाता है, बिल्कुल सही है। ओंठ और नाखून नीले पड़ जाते हैं, बिल्कुल सही है। निमोनिया में सांस लेने में दिक्कत होती है तो ऑक्सीजन हमारी बॉडी में कम हो जाती है। बुखार और ठंड हो जाता है, बिल्कुल सही। मल में रक्त यानी कि हमारा जो फीसिस है, हाँ जो पॉटी होती है उसमें ब्लड आता है, ये गलत है। यहाँ पर इसका डी जो है ये गलत है, ऐसा नहीं होता है। तो ये पूरा इसके बारे में यही लिखा है और ये लिखा है हालांकि निमोनिया में हमारे जो पॉटी है, फीसिस है, उसमें जो है ब्लड नहीं आता है और सारे कारण होते हैं। डिप्थीरिया आमतौर पर किस आयु वर्ग के बच्चों में होती है? तो डिप्थीरिया जो है वो पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में, बीस का उत्तर है, पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में यहाँ पर प्रभावित होता है। इसके लक्षण क्या होते हैं? गले में खराश हो जाती है, हल्के बुखार के साथ ठंड लगती है, उल्टी, सिर दर्द आदि होता है। गले में टॉन्सिल में से एक भूरे रंग की झिल्ली दिखाई देती है, मतलब जो टॉन्सिल होते हैं वो भी फूल से जाते हैं और नीचे तक फैल सकती है। स्वर बैठना यानी कि गला हमारा बैठ जाता है और सांस लेने में हमें कठिनाई होती है। ये पाँच साल से कम के बच्चों को बीमारी होती है। काली खांसी, ठीक है, वूफिंग कफ को सामान्य क्या कहते हैं, सामान्य नाम से क्या जानते हैं? तो काली खांसी बीमारी का सामान्य नाम सभी को पता है, इसको काली खांसी कहते हैं। और यहाँ पर आ, काली खांसी के नाम से जाना जाता है। और टेटनस, लीशमैनिया और टाइफाइड को आमतौर पर लॉक जॉ रोग कहते हैं। टेटनस जो होती है वो लॉक जॉ, हमारा जबड़ा जो लॉक हो जाता है उसको लेकर है, जॉ माने जबड़ा। और लीशमैनिया काला आजार होता है और टाइफाइड आंत्र ज्वर यानी कि आंतों की कमी की वजह से जो बुखार आता है वो है। यहाँ पर ये पूरा इसका दे रखा है। अगला यहाँ पर दे रखा है क्लोस्ट्रीडियम टेटनी, टेटनिस के बारे में है, किस प्रकार के विषाक्त पदार्थ जारी करता है जो आगे चलकर टेटनिस बन जाती है। ठीक है, कभी लोहा वगैरह लग जाता है तो कहते हैं टेटनिस बन जाती है। तो वो क्या सिक्रीट करता है, वो करता है टेटानोस्पास्मिन। ठीक है, टेटानोस्पास्मिन जो है क्लोस्ट्रीडियम टेटनी जो होता है वो टेटेनोस्पास्मिन जो है उसको सिक्रीट करता है, जो एक प्रकार का न्यूरोटॉक्सिन है जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शनों पर कार्य करता है। जो जोड़ होते हैं हमारे न्यूरॉन्स से रिलेटेड, इस प्रकार मांसपेशियां जो होती हैं वो पैरालाइज्ड हो जाती हैं, इस कारण हमें गंभीर दर्द होने लगता है जो कि घातक होता है। ठीक है, हमारी मसल्स पैरालाइज हो जाती हैं, इसीलिए हमारा जबड़ा चलता नहीं है और हमारे न्यूरॉन्स पर ये अटैक करता है। ठीक है, ये टेटनोस्पास्मिन जो होता है इसके बारे में, और इसे सिक्रीट कौन करता है, तो ये जो bacteria है क्लोस्ट्रीडियम टेटनी जो है वो। ठीक है, अगला यहाँ पर क्वेश्चन है टेटनस, काली खांसी और डिप्थीरिया, ये तीन बीमारियों के लिए एक टीका होता है। वूफिंग कफ कहते हैं काली खांसी को, याद रखिएगा, से सुरक्षा के लिए बच्चों को दिया जाने वाला संयुक्त रूप से जो टीका एक टीका होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे डीपीटी का टीका कहते हैं, डीपीटी। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरा लिखा है और ये पूरा डीपीटी टीका बच्चों को टेटनस, काली खांसी और डिप्थीरिया से सुरक्षा देने के लिए एक टीका है। एक ही इंजेक्शन में तीनों का इलाज है। और यहाँ डी का अर्थ है diphtheria, P for pertussis, pertussis माने काली खांसी, ठीक है। और काली खांसी का सामान्य नाम काली खांसी है, लेकिन वैसे उसे पर्ट्यूसिस कहते हैं, याद रखना। और टी फॉर टेटेनस है और इसे वूफिंग कफ भी कहते हैं। टी टी डीपीटी का टीका शिशु के जन्म के छः सप्ताह के अंदर हर हाल में लग जाना चाहिए। बच्चा छोटा होता है और लगभग डेढ़ महीने का उसके अंदर लग जाना चाहिए। आठवां क्वेश्चन है, टाइफाइड रोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी बात जो है वो गलत है? तो इसमें क्या है, माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री टाइफाइड के कारण है, गलत है। टाइफाइड जो है वो टाइफी जो बैक्ट वो है उसके दूषित भोजन और पानी, यहाँ सही है, बिल्कुल सही। दूषित भोजन और पानी के वजह से संक्रमण हो जाता है। टाइफाइड जो होता है हमारी आंत आंत आंत्र ज्वर जिसे कहते हैं, इंटेस्टाइन में हमारी आंतों में जब कमी आ जाती है तो हमें जो बुखार होता है, हल्का हल्का फीवर रहता है, टाइफाइड जो होता है, लक्षणों में तेज बुखार, कमजोरी, कब्ज और भूख ना लगना, देखो है ये सब कारण। गंभीर मामलों में आंतों में छिद्र या मृत्यु तक हो जाती है, तो आंतों से रिलेटेड है। इसका एक है, देखो यह है साल्मोनेला टाइफी जो होते हैं वो टाइफाइड का कारण होता है, टाइफी लिखा हुआ है। और एक ग्राम नेगेटिव ये जीवाणु है, देखो bacteria है ये, ग्राम नेगेटिव जो होता है, ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव bacteria होते हैं, gram negative and gram positive ऐसे ही लिखा रहता है। तो bacteria होते हैं, bacteria का जो क्लासिफिकेशन होता है उसके अकॉर्डिंग ये रोगजनक आमतौर पर दूषित भोजन और पानी के माध्यम से हमारी छोटी आंत में चले जाते हैं और रक्त के माध्यम से दूसरे अंगों में भी ब्लड के माध्यम से चले जाते हैं, क्योंकि ब्लड पूरी बॉडी में सिक्रीट होता है। इससे ये जो जीवाणु है हमारे आंतों के, आंतों में जाने के बाद जब हमने गंदा पानी पी लिया, दूषित भोजन खा लिया, तो आंतों में, आंतों के बाद पूरी बॉडी में फैल जाते हैं और हमें टाइफाइड जो है फीवर रहता है हर समय। वैसे इसकी सबसे बड़ी पहचान ये तेज़ बुखार नहीं आता, हल्का हल्का बुखार रहता है और शरीर में हर समय ये लगता है भूख नहीं लग रही है, वीकनेस बहुत रहती है। टाइफाइड बुखार की पुष्टि के लिए निम्नलिखित में से किस परीक्षण को किया जाता है? बहुत कॉमन सा है, इसका विडाल टेस्ट होता है, ठीक है। बी इसका उत्तर है विडाल, ऐसे लिखते हैं विडाल, ये विडाल टेस्ट जिन लोगों ने कराया होगा और नहीं कराया है तो उन्हें नहीं पता, लेकिन आप कभी किसी के ब्लड टेस्ट हो तो विडाल टेस्ट का मतलब है हम टाइफाइड टेस्ट कर रहे हैं। टाइफाइड बुखार की पुष्टि के लिए विडाल टेस्ट का उपयोग किया जाता है। इस और ए, इस लिखा है, इस इस टेस्ट का उपयोग डिप्थीरिया की पुष्टि के लिए भी किया जाता है। और पैप स्मीयर का जो नहीं नहीं यहाँ पर इस नहीं है, जो डिप्थीरिया की पुष्टि के लिए जो है वो स्किक टेस्ट होता है और पैप स्मीयर टेस्ट जो है वो इस सर्वाइकल कैंसर के लिए होता है। और जो टूर्निकेट टेस्ट जो है वो डेंगू बुखार के लिए होता है। आजकल डेंगू बुखार चल रहा है तो इसके लिए टूर्निकेट टेस्ट जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति का उपनाम टाइफाइड मैरी था?
टाइफाइड मैरी क्यों नाम रखा था? तो इसका उत्तर है मैरी मेलोन जो थी उसका नाम टाइफाइड मैरी था, क्योंकि ये चिकित्सा के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा मामला था। वह पेशे से एक रसोइया थी, खाना बनाती थी और टाइफाइड वाहक थी। इसकी वजह से क्या था, बहुत सारे लोगों को टाइफाइड फैल रहा था, क्योंकि कई वर्षों तक लोगों के यहाँ खाना बना रही थी और इसके द्वारा दूसरे लोगों को भी टाइफाइड हो रहा था, इसीलिए इसका नाम जो था, वैसे मैरी मेलोन नाम था, लेकिन इससे टाइफाइड सबको इससे फैल रहा था, तो इसके आगे मैरी से पहले टाइफाइड मैरी इसका नाम रख दिया गया। आंतों में छेद किस रोग के कारण होते हैं? आप सबको अभी बता दिया था, ऊपर भी टाइफाइड के कारण हो जाते हैं, ठीक है। आंतों की जो इसमें जो श्लेष्मा होती है, यानी कि जो म्यूकस, श्लेष्मा किसे कहते हैं? म्यूकस को कहते हैं, जो लस लसलसा पदार्थ हमारी आंतों आंतों को जो है गीला रखता है, उसके बारे में छिद्र का छिद्र जो है वो टाइफाइड का विशेष लक्षण है। इसमें व्यक्ति को खून बहने से मौत भी हो जाती है, इसलिए टाइफाइड एक घातक बीमारी भी हो सकती है अगर आपकी आंतों में ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया तो। कुल मिला के इसका कहने का मतलब ये है कि आपकी आंतों में ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाएगा तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है। निम्नलिखित में से इसमें कौन सा रोग प्लेग bacteria का कारण वाहक है? ठीक है, तो जो कौन सा प्लेग bacteria का वाहक है, प्लेग bacteria का वाहक, तो इसमें जो ये है जेनोप्सिला, जेनोप्सिला जो है वो प्लेग bacteria का प्लेग का वायरस है। प्लेग चूहे से चूहे, चूहे से चूहे में जो पिस्सू होते हैं जेनोप्सिला के माध्यम से फैलता है। वे रोगजनक यसीरनिया पेस्टिल ले जाते हैं, ठीक है। तो क्या रोगजनक कौन होते हैं? जी, यहाँ पर bacteria होते हैं, याद रखना, bacteria के बारे में बात हो रही है। तो bacteria कौन, क्या नाम है उनका? Bacteria का नाम है यसीरनिया पेस्टिस। इनको अपने साथ ले जाते हैं और जब ये संक्रमित चूहे जो होते हैं वो मर जाते हैं तो जो पिस्सू होते हैं, ठीक है, पिस्सू जो होते हैं जेनेप्सिला, वो उनके शरीर को छोड़ देते हैं और वो दूसरे जब आदमियों को काट सकते हैं, ये काट लेते हैं और उनके जो मनुष्य के रक्त में क्या हो जाते हैं, प्लेग के जो bacteria हैं वो चले जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। और तो इसलिए प्लेग इस तरह से फैलता है, तभी कहते हैं चूहे। चूहे पे जो पिस्सू होते हैं जिनका नाम जेनेप्सिला है, इनकी वजह से, इनकी वजह से ये मनुष्य में पहुंच जाते हैं। जैसा ही चूहा मरता है तो ये बाहर आ जाते हैं और ये मनुष्य को काटते हैं और इससे क्या हो जाता है, प्लेग फैल जाता है। अगला है यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक, कौन सा प्लेग का प्रकार नहीं है? तो प्लेग तीन प्रकार का होता है, आपको बता दूं मैं। तो यहाँ पर तीन प्रकार लिखा है, तीन रूपों में होता है। ब्यूबोनिक प्लेग सबसे आम प्रकार का है, जिसमें गर्दन और जो हमारी अंडर आर्म्स हैं उनके क्षेत्र में ब्यूबोज का निर्माण, इनकी गांठ जैसी बन जाती है, लिम्फ नोड सूजन जैसी आ जाती है। और सेप्टिसेमिक प्लेग, इसमें क्या होता है, हमारी ब्लड जो वेसल्स हैं उनके फटने के कारण ब्लड वेसल हमारी बॉडी में फटने लगती हैं, जिससे त्वचा पर काले धब्बे जैसे आपको दिखने लगेंगे। और न्यूमोनिक प्लेग जो होता है वो एकमात्र रूप है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है। न्यूमोनिक प्लेग जो होता है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा प्लेग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, तो न्यूमोनिक प्लेग जो होता है वो फैलता है।
बीसीजी वैक्सीन का पूर्ण नाम यहाँ पर पूछ रहे हैं, बीसीजी का। तो बीसीजी का पूर्ण नाम जो है वो है बेसिलस कलमेट और ये ग्यूरेन, ठीक है, ये इसका पूरा नाम है। तो यहाँ पर ये दे रखा है, ये एक प्रकार का छोटा सा टीका है और इसका उपयोग आमतौर पर जो हम आ, क्या नाम है, टीबी हो जाती है, तपेदिक, ठीक है, टीबी लोगों को आपने सुना होगा, ट्यूबरकुलोसिस, उसकी रोकथाम के लिए किया जाता है। ये आमतौर पर शिशु के जन्म के छः महीने के बीच में ही लग जाता है। शिशु छः महीने का हो जाए उसके बीच में इसको लगाना होता है। और जो ठीक है ये, और इसके साथ साथ अभी डीबीटी डीपीटी का टीका बताया था वो छः सप्ताह था, ठीक है, इसको याद रखिएगा, वो सिक्स वीक्स था, ये सिक्स मंथ है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। अगला है कुष्ठ रोग की खोज किसने की थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी खोज जो है हैंसेन ने की थी। पंद्रह का ए उत्तर है आपको, पंद्रह का सबसे पहले हैंसेन ने की थी, इसीलिए इसे आमतौर पर हैंसन रोग भी कहते हैं कुष्ठ रोग को, ठीक है, याद रखिएगा क्यों कहते हैं, क्योंकि हैंसेन ने इसकी खोज की थी। कॉल्स जोसेफ एवर्थ टाइफाइड की खोज करने वाले पहले व्यक्ति थे। टाइफाइड की खोज किसने की, जोसेफ एवर्थ ने। रॉबर्ट कोच ने टीबी की खोज की थी, टीबी की खोज की थी। और जे लेवी ने, लेवी का पूरा समूह था, उन्होंने एचआईवी की खोज की थी, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन है, कुष्ठ रोग के इलाज के लिए आमतौर पर कौन सी दवा दी जाती है? तो कुष्ठ रोग के इलाज के लिए आमतौर पर जो है D D S, diamino diphenyl sulphone दी जाती है, याद रखना। और ये कुष्ठ रोग के लिए पीड़ित रोगियों को दी जाती है। इब्रूप्रोफेन, ठीक है, जो ब्रूफेन जैसे कहते हैं, वो उपयोग सूजन, दर्द और बुखार के इलाज के लिए किया जाता है। और ये इसमें लिखा है सिप्रोफ्लॉक्सासिन टाइफाइड के बुखार के लिए किया जाता है, ठीक है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन टाइफाइड के बुखार के लिए। और जो ब्रूफेन आपने नाम सुना होगा वो जो वो तो आजकल दी नहीं जा रही है सूजन दर्द बुखार के लिए, जबकि आइसो आइसोट्रेटिनाइन जो है वो एक एंटीबायोटिक है, ठीक है। तो इसका उपयोग जो है मुहासे के गंभीर रोग से लेकर किया जाता है। ये सारे जितने भी दे रखे हैं इनकी यहाँ पर बता दिया कि सबका उपयोग कहाँ पर होता है, ये जो चारों दे रखे हैं, ठीक है। ए बी का तो बता ही दिया, सी और टी इनका सबका बता दिया। तो बी का तो डे इसके कुष्ठ रोग में होता है ना, कुष्ठ रोग में होता है। और इसके अलावा यहाँ पर सत्रहवां है खाद्य विषाक्तता, यानी कि फूड पॉइजनिंग की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। फूड पॉइजन जो पॉइजनिंग हो जाती है उसकी बात हो रही है कि फूड पॉइजनिंग जो है आमतौर पर क्लोस्ट्रीडियम की किस प्रजाति के कारण होती है, इसके बारे में पूछा जा रहा है। तो ये क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम के कारण होती है। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम आमतौर पर मनुष्य में फूड पॉइजनिंग का कारण होता है। जैसे हम कभी ऐसा खाना खा लेते हैं कभी-कभी, तो ये bacteria अगर उसमें है तो हमारे लिए उल्टियाँ दस्त चाल स्टार्ट हो जाते हैं कभी-कभी। खाना तो हमने ठीक खाया था कहते हैं। क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी जो होती है और क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंज, टेटनी से आप समझ गए टेटनस के लिए, और परफ्रिंज जो है गैंग्रीन के कारण का कारण बनते हैं। और क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटीरिकम जो है वो हमारी आंत के लिए एक बेहतरीन प्रीबायोटिक है जो हमारे मस्तिष्क के स्वास्थ्य के लिए को बनाए रखती है। ठीक है, सारे ऑप्शन का आंसर दे दिया यहाँ पर। फिर है एक्सोटॉक्सिन bacteria के द्वारा जो है आसपास के वातावरण में छोड़े गए विषाक्त पदार्थ होते हैं। ये जो है माध्यम है एक एक्सोटॉक्सिन bacteria, जिसके कारण जो है हमारे जो आसपास के जो पदार्थ हैं वो विषाक्त हो जाते हैं। सही है। एक ये विषाक्त पदार्थ है, ये जो है एक्सोटॉक्सिन, और जो bacteria द्वारा आसपास के माध्यम में छोड़ दिए जाते हैं, जबकि एंडोटॉक्सिन वे विषाक्त हैं जो bacteria द्वारा अपने शरीर में छोड़े जाते हैं। जब ये फट जाता है तो विषाक्त पदार्थ पदार्थ माध्यम में बाहर माध्यम में प्रवेश कर जाते हैं। ठीक है, एंडो एक्सो एक्सोटॉक्सिन जो है bacteria के द्वारा आसपास में छोड़े जाते हैं। एंडो एंडोटॉक्सिन जो है एक्सोटॉक्सिन, एंडोटॉक्सिन जो है वो bacteria के अंदर होते हैं। जब जब शरीर ये क्या होता है bacteria के द्वारा शरीर में छोड़ दिए जाते हैं एंडोटॉक्सिन, और जब ये फट जाते हैं तो ये विषाक्त पदार्थ के माध्यम में प्रवेश कर जाते हैं। ठीक है, इस तरह से इसमें दिया है एंडोटॉक्सिन और एक्सोटॉक्सिन का यहाँ पर पूरा डिटेल ये दे रखा है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है उन्नीसवां, निम्नलिखित में से कितने रोग जीवाणुओं द्वारा होते हैं, पूरा इनमें से दे रखा है। तो इनमें से आठ जो हैं वो जीवाणुओं द्वारा होते हैं। मैं आपको बता दूं इसमें से आठ कौन से हैं। तो एक तो हैजा, ठीक है, विब्रियो कॉलरी के द्वारा होता है, निमोनिया हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा के कारण होता है, काली खांसी बॉर्डेटेला पर्टुसिस के कारण होता है, टाइफाइड साल्मोनेला टाइफाइड के टाइफी के कारण होता है, गैंग्रीन किसके कारण, क्लेस्ट्रीडियम के कारण होता है, और जो परफ्रिंजेस प्लेग यर्सी परफ्रिंजेस प्लेग जो है यहाँ पर नहीं, ये गैंग्रीन क्लोस्ट्रीडियम के कारण होता है परफ्रिन परफ्रिंजेस, और प्लेग यर्सीनिया पेस्ट पेस्टिस के कारण होता है, और डिफ्थीरिया जो होता है वो कैरिनो बैक्टीरियम डिफ्थीरिया के कारण होता है। ठीक है, तो ये आठ यहाँ पर पूरे दे रखे हैं। ये देखिए पूरा ये हैजा का अलग दिया है, निमोनिया का ये अलग दिया है, काली खांसी का ये दिया है, टाइफाइड का ये ये इसका दे रखा है, और ये प्लेग का ये और इसका ये, इस तरह से आप इसको एक बार और पढ़ लीजिएगा। बीसवां है टिटनेस का पहला लक्षण क्या है? तो टिटनेस का पहला लक्षण जो है वो गर्दन की अकड़न, जब गर्दन अकड़ने लगे, टिटनेस में पता है कि वो किसमें हमारे जो न्यूरॉन्स हैं उन पे अटैक करता है, इसलिए हमारी जो मसल्स हैं वो एकदम जकड़ने लगती हैं, तो गर्दन अकड़ने लगती है, फिर निगलने और चबाने में हमें दिक्कत होने लगती है, उसके बाद जबड़े और चेहरे की मांसपेशियों में ऐंठन होने लगती है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, जॉ, लॉक जॉ रोग भी कहते हैं, जॉ को जो है लॉक कर देता है, बहुत तेज़ दर्द होता है और ये घातक रोग होता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आता है एटीएस इंजेक्शन का पूर्ण रूप क्या है? तो एटीएस इंजेक्शन को जो है एंटी टेटनस सीरम कहते हैं, एटीएस यानी कि एंटी टेटनस सीरम। ये एटीएस का मतलब एंटी टेटनस सीरम इंजेक्शन है। यदि पिछले पाँच वर्षों में टेटनस का टीका आपके नहीं लगाया है तो चोट लगने में के अड़तालीस घंटे के भीतर लग जाना चाहिए, क्योंकि क्लोस्ट्रीडियम टेटनी किसी घाव या कट जाने के माध्यम से हमारे रक्त में आ जाते हैं, ब्लड में। तो इसीलिए कभी कभी कहते हैं लोहे से चोट लग गई तो अड़तालीस घंटे के अंदर टीका ये इंजेक्शन लगवा लो, इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसका जो bacteria है वो हमारे ब्लड में प्रवेश कर जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग माइकोबैक्टीरियम bacteria की प्रजाति के कारण होता है? तो इसका उत्तर यहाँ पर होगा ये बी, कुष्ठ रोग और टीबी। तपेदिक को क्या कहेंगे? टीबी। ये दोनों रोग जो होते हैं वो इसकी वजह से होते हैं। तो यहाँ पर पूरा लिखा है कि कुष्ठ रोग माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री के कारण होता है, जबकि जो हमारा टीबी है वो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, केवल इनकी स्पीसीज बदली हुई है, जीनस इनका वही है। जीनस और स्पीसीज होता है ना नाम, तो स्पीसीज जीनस माइक्रोबैक्टीरियम ही पूछा है और स्पीसीज ट्यूबरक्लोसिस अगर है तो उससे टीबी होगा और लेप्री लगा है तो लेप्रोस्कोपी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूरा लेप्रेसी होगा, लेप्रोस्कोपी नहीं। पूरे यहाँ पर मैंने आपको बाईस क्वेश्चन कराए हैं। अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हैं दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक बार पहले आप इसको जब समझ लेंगे और दोबारा देखेंगे वीडियो तो आपको ज़रूर ही अच्छी लगेगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, फिर से कह रही हूँ, और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में, जो कि होंगी वायरल डिजीज़ है, ठीक है। वायरल डिजीज़ लेके आऊँगी मैं आपके लिए अब, जितनी भी होंगी जो यानी कि विषाणु से होने वाले रोग, अगली वीडियो में, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए।